लखनव के बीजेपी कारेले में चल रही बड़ी बैठक धर्में तुधान और अनुराग ठाकुल ले रहे मीटिंग पार्टी नेताओं कारिकरताओं के साथ बड़ी मीटिंग बीजेपी मलसी एके शर्मा भी मीटिंग में रहे मौजूद समाजवादी पार्टी के राष्क्री अध्यक्ष अखिलेश यादों ने ट्विट कर चुनाओ आयोग से निर्वाचन न्याय की गुहाल लगाई एक वीडियो शेयर कर अमरोहा से भारतिय जन्तापार्टी विधायक महेंद्र खडगवंशी पर कोविड गाइडलाइन और चुनाओ आचार सहिता के उललंगन का आरोप लगाते हुए उन्होंने आयोग से कारिवाई की मांग की नरेश टिकैट से मिलने पहुँचे केंद्रियो मंतरी संजीू बालियान किसान आंदोलन के बाद पहली बार सिसौली में रखा गदम सपा संरक्षक मुलायन सिंग यादो की छोटी वहू अपड़ना यादो के भाजपा में शामिल होने की अटकलों के बीच शुपाल यादो ने उन्हें नसिहत दी कि अपड़ना को अभी सपा में ही रहना चाहिए उन्हें पार्टी के लिए काम करना चाहिए फिल टिकट की उमीर रवी किशन के रैप सौंग का नेहा राठोर ने दिया जवाब सोचल मीडिया पर यूपी में सबबा बनाम यूपी में काबा की जंग इसके पहले नेहा ने बिहार में काबा गाना गया था जिसकी 2020 के बिहार विधान सबद चुनाओं में काफी चर्चा हुई थी मुक्तार अंसारी के भाई और गाजी पुर से बसपा सांसत अफजाल अंसारी की बिगडी तबियत अचानक तबियत बिगडने से लखनव मेदानता हॉस्पिटल के आईसियो में कराय गया भरती उनकी आतों में समस्या है गैस्ट्र सर्जरी के डॉक्टर आनन प्रकाश के निर्देशन में अफजाल की चलना है इलाज हाई कोर्ट में आज से आधे करमचारियों से होगा काम बढ़ते मामलों को देखते हुए लिया गया फैसला अधिसूचना के मुताबिक अनुभाग अधिकारी कोर्ट या छूट दी गई है कि अतियावशक होने पर घर बैठे स स्टाफ को काम के लिए बुलाया जा सकता है इसके पसाथ ही हाई कोर्ट ड्रियागराजवल लखनव खंड पीट परिसर में शराब पिकर पान घुटका वर तमाकु खाकर आने पर प्रत्विन लगा दिया गया घने कोहरे की चपेट में यूपी यूपी में सबसे ठंडा रहा बरे ली रहे तयार अभी बारिश के बन रहे असार आंचलिक मौसम विज्यान केंद्र ने पूरवी और पश्चिमी उत्र प्रदेश के लिए यलो और और औरेंज अलट जारी किया है पूरे प्रदेश में क इन में से 300 से अधिक मरीज रोज आ रहे हैं स्वास विभाग की अधिकारियों का कहना है कि अली गंज में 384 मरीज वायरस की चपेट में आ गए तो वहीं चिनहेट में 344 लोग संक्रमट पाए गए हर खबर पर होगी आपकी पकड सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल विद्रोही आनंद को और बेल आइकोन दबाना न भूलिए